अश्विन के नाम महर रिकॉर्ड बीजिटी के सरताज आर अश्विन एक साथ लगाई रिकॉर्ड्स की जड़ी भारत और उस्टेलिया के बेच इव बॉर्डर गवास का ट्रॉफी का आकरी मकाबला एहमदाबाद के मैदान पर शुरू हुगा इस मकाबले में ऐस्टेलिया के टीम ने पहले बलेबाजी करते हुए पहली पारी में 480 रन बनाए टीम के लिए शांदार बलेबाजी उस्मान ख्वाजा और कैमरोन ग्रेने की दोनों ने अपनी पारी के दुरान शतक लगाया और टीम को एक बड़े स्कोर तक पहुचाया इसके लाबा टीम इडिया के लिए गेंद बाजी में कमाल आरश्विन ने किया रवी चंदरन अश्विन के बात करें तो 47.2 ओवर में 15 ओवर मेडन फेकने के साथ 91 रंदे कर आरश्विन ने 6 विकेट चटकाया आरश्विन ने सबसे पहला शुकार ट्रविस हेड के रूप में लिया ट्रविस हेड को उन्होंने 32 रंद के नीजी स्कोर पर पविलिन भेजा इसके बाद आरश्विन ने अपना दूसरा विकेट केमरोन गिरिन के रूप में लिया और टीम इडिया को एक बड़ी सफलता रहा अब उनसे आगे एक मात्र अनील कुम्रे मौझूद है इसके अलावा आरश्विन ने जैसे ही 5 विकेट पूरे के उन्होंने कई बड़े रिकॉर्ड भी अपने नाम कर लिये आपको बता दें कि आरश्विन भारत में 5 विकेट हॉल सबसे जादा लेने वाले खिलाडी बारत की तरफ से खेलते हुए बारत में उन्होंने सबसे जादा बार 5 विकेट ہॉल लिये हैं इसके अलावा 2023 बॉर्डर गवास का टरॉफी में आर शुन के नाम सबसे जादा विकेट हो गई है वहीं अगर बात करें बॉर्डर गवास का टर टोफी में overall सबसे जादा विक इस लिस्ट में भारत के अनील कुमले का रिकॉर्ड आरश्विन ने तोड़ दिया है अनील कुमले के नाम 20 मुकाबलों के 38 पारियों में 111 विकुट मौजूद थे अब आरश्विन ने इस रिकॉर्ड को तोड़ कर भारत के लिए बौर्डर गवास का ट्रॉफिय में सबसे ज्यादा विकुट लेने का कार नामा किया है लिस्ट में हर्बजन सिंग का भी नाम था हर्बजन की बात करें तो 18 मुकाबलों में उन्होंने बौर्डर गवास का ट्रॉफिय में 95 विकुट चटकाई रविंदर जड़ेजा जो की स्वक्टी मीडिया का हिस्सा है उनके ना आपकी जो कुछ राय है कमन करके जरूर बताएं वीडियो को लाइक करें शेयर करें स्पोर्स की अबडेट के लिए देख तेरे बने लिए नमस्कार